Let's do question number 8 of exercise 9A, that is construction. Question number 8 is to construct a triangle similar to triangle ABC. हमें एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना है सिमिलर किसके, ट्रायंगल ABC ट्रायंगल के सिमिलर प्रूव कंस्ट्रक्ट करना है, in which BC is 4.5 centimetre. ये एक ट्रायंगल है जिसकी BC है 4.5 सेंटीमीटर और क्या कह रहा है, B एंगल है 45 डिग्री और कह रहा है एंगल C है 60 degree. Using a scale factor of three upon seven, three upon seven का स्केल फैक्टर लेना है। BC will be divided in the ratio, तो BC को किस रेशियो में डिवाइड करेंगे ये बताना है। वो ऑप्शन दे रहा है, फर्स्ट ऑप्शन है थ्री इज टू फोर की रेशियो में डिवाइड करेंगे, सेकेंड ऑप्शन है फोर इज टू सेवन के रेशियो में, थर्ड ऑप्शन है थ्री इज टू टेन के रेशियो में, फोर्थ ऑप्शन है थ्री इज टू सेवन। बताना है कौन से ऑप्शन में उसको डिवाइड करेंगे। तो चलिए अपनी बीसी बना लेते हैं 4.5 सेंटीमीटर की। तो ये हमारी बीसी हो गई 4.5 सेंटीमीटर की। तो यहाँ हमने बी और यहाँ हमने सी 4.5 सेंटीमीटर लिख लिया है। अब वो कह रहा है एंगल बी है 45 डिग्री और एंगल सी है 60 डिग्री। तो एंगल बी बना लेते हैं 45 डिग्री। 45 बनाने के लिए सबसे पहले 90 डिग्री का एंगल चाहिएगा, तो हमने सबसे पहले 90 डिग्री का, जो हम क्लास नाइन्थ में सीख चुके हैं वही एंगल बना लेंगे 90 डिग्री का। ये आ गया 90 डिग्री का एंगल। अब हमें 45 डिग्री का एंगल बनाना है, तो 90 का आधा 45 होता है, तो इन दोनों के बीच का आधा बनाएंगे। तो हम यहाँ से इन दोनों के बीच में डिस्टेंस जितना है उसका आधे से ज़्यादा ले लेंगे। एक आर्क लगाएंगे यहाँ से और एक आर्क यहाँ से। देखिए ये आर्क लग गया है। तो जहाँ ये क्रॉस हुआ है वहां से बी को ज्वाइन कर देंगे।
तो ये आ गया हमारा 45 डिग्री का, राइट। अब हमें सी बनाना है 60 डिग्री का। सी 60 डिग्री का बनाना है तो अगेन एक आर्क मारा और पहले आर्क पे हमारा बन गया 60 डिग्री, ये आ गया। तो इसको ज्वाइन कर देंगे, ये वाला पॉइंट है जिसको सी से ज्वाइन करना है। देखिए ये आ गया, तो ये पॉइंट ए हो गया, ये 45 डिग्री हुआ था एंगल बी, और एंगल सी कितना था 60 डिग्री का, राइट। अब हमें ये बताना है कि जो नीचे बाइसेक्ट, अब क्या करेंगे हम बी एंगल से एक एक्यूट एंगल बनाएंगे किसी भी मेजरमेंट का। तो हमने एज it is खींच ली, राइट, और ये हो गई हमारी एक्स पॉइंट। अब देखिए थ्री अपॉन सेवन है तो कितने पार्ट्स बनाने हैं, सेवन, तो सेवन पार्ट्स बना लेते हैं अपने। ये हुआ first part, second part, third part, fourth part, fifth part, sixth part and seventh part. अब सेवेंथ पार्ट, सारे पार्ट्स के नेमिंग कर देंगे। तो ये आया B one, B two, B three, B four, B five, B six and B seven. अब सेवेंथ पार्ट को हम किससे ज्वाइन कर देंगे, सी से ज्वाइन हो गया। अब जो ये पार्ट आया है उसी मेजरमेंट का हम देखिए ऊपर थ्री है तो बी थ्री पे बनाएंगे, पैरेलल लाइन खींचेंगे किसके, बी सेवन सी की। तो हमने यहाँ से एक आर्क लगाया और सेम हमने बी थ्री से एक आर्क लगाया सेम मेजरमेंट का। अब हमने देखा ये और ये पॉइंट ज़्यादा है तो हमने उसको कम कर लिया। ये देखिए ये कट कर रहा है तो वहीं से हमने ये कट मार दिया। तो अब ज्वाइन कर देंगे बी थ्री से, देखिए ये ज्वाइन हो गई, पैरेलल हो गई लाइन किसके, सी बी सेवन के पैरेलल हो गई। तो ये पॉइंट मान लीजिए पी पॉइंट आ गया। अब हमने पता है सी ए के पैरेलल खींचनी है लाइन ए बी पर, तो ये कितने डिग्री का है, 60 डिग्री का, तो हम पी पॉइंट पे 60 डिग्री का एंगल बना लेंगे। देखिए यहाँ से किसी भी मेजरमेंट का बना सकते हैं, उसी मेजरमेंट की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ 60 डिग्री का एंगल होना चाहिए। तो एक आर्क मारा, यहाँ से ये आ गया और इसको हम पी पॉइंट से ज्वाइन कर देंगे। देखिए ये आ गया। तो ये जो पॉइंट आ गया है ए बी पर, ये आ गया क्यू पॉइंट, राइट, और ये आ गया 60 डिग्री का एंगल। अब वो पूछ रहा है कि किस रेशो में डिवाइड हुआ है। अगर आप देखेंगे 1 2 3 और 1 2 3 4, थ्री is to four ratio है, तो ये वाला ऑप्शन हमारा करेक्ट है, जिसमें हमने प्रूफ किया है कि पी क्यू पैरेलल है किसके, सी ए के, और triangle A B C similar है किस ट्राइंगल के, देखिए क्यू बी पी के, क्यू बी पी के। क्यों? क्योंकि देखिए बी एंगल बी के ही इक्वल है और सी एंगल पी के इक्वल है, राइट। तो क्यू किसके इक्वल हो गया, ए के, यही लिखा है। क्यों? क्योंकि देखिए बी कॉमन है और ये 60 60 करस्पॉन्डिंग, तो ये ए ए सिमिलैरिटी से क्या हो गए, इक्वल हो गए। आंसर।